Hello students, welcome to all of you. Here's your science and maths teacher Nancy ma'am. So आज हम class 7th का 15 चैप्टर कंटिन्यू कर रहे हैं, that is light. Last video में हमने light के बारे में बहुत कुछ पढ़ा था, रिफ्लेक्शन क्या होती है, image object के बारे में पढ़ा था, plane mirror की इमेजेस के बारे में पढ़ा था, इरेक्ट image क्या होती है, laterally inverted image क्या होती है, इस सब के बारे में हम पढ़ चुके हैं। तो आज हम स्फेरिकल मिरर्स का टॉपिक कंटिन्यू करते हैं। प्लेइंग विद स्फेरिकल मिरर्स। अब स्फेरिकल मिरर्स क्या होते हैं, तो थोड़े कर्व्ड होते हैं, स्फेरिकल शेप के होते हैं। सबसे बड़ा एग्जांपल इसका हम क्या ले सकते हैं, एक स्पून ले सकते हैं, because ये कर्व्ड शेप का होता है। Boojho lifted a stainless steel plate and saw his image. उसने जो है एक स्टील की प्लेट ली और उसके अंदर अपनी image को देखा। This plate acts as a plane mirror, क्योंकि इसमें क्या image उसको ऐसे ही दिखी जैसे एक नॉर्मल पर्सन है, because same size की दिखी और इरेक्ट दिखी। और यही हमें कहाँ दिखती है, plane mirror में दिखती है, ना छोटी ना बड़ी, सेम साइज़ की दिखती है और सीधी दिखती है, इरेक्ट दिखती है। तो उसके बाद उसने क्या किया, वही एक्सपेरिमेंट एक स्पून के ऊपर किया। जब उसने उसको इंटरनल सरफेस से देखा उसको image अलग दिखी, जब उसने बाहरी सरफेस से देखा, आउटर सरफेस से, तो उसको image अलग दिखी। तो उसने क्या कहा, the most common example of curved mirror is spherical mirror. Curved mirror spherical mirror एक ही होता है। It, if the reflecting surface of a spherical mirror is concave, it is called concave mirror. इसको हम जनरली कैसे लर्न कर सकते हैं, ये क्या है हमारे पास एक concave mirror है। कैसे पहचान हो रही है, ये जो इसकी आउटर सरफेस पे क्या है, पॉलिश है, और इंटरनल सरफेस क्या होगा, रिफ्लेक्टिंग होगा। यानी कि रिफ्लेक्टिंग मतलब जहाँ से हम अपने आप को देख सकते हैं, जहाँ पे हम अपनी image को देख सकते हैं। फाइन। अब बाहर क्या होता है, इसका पॉलिश होता है। पॉलिश यानी उसके ऊपर कोई पेंट भी होता है, जैसे हमारे घर में आम मिरर्स होते हैं, बैक साइड पे क्या होती है, एक पॉलिशिंग हुई होती है। उसको ही अगर mirror को हम बेंडिंग शेप में बना ले, कर्व शेप के बना ले, तो उसे हम concave या convex की फॉर्म में भी चेंज कर सकते हैं। तो जिस mirror के आउटर सरफेस पे क्या होगी, पॉलिश होगी, और अंदर क्या होगा, reflecting, that is concave mirror. और यही अगर मैं अंदर की तरफ पॉलिश कर दूं, जैसे इस mirror में हुआ है, जहाँ से बेंट हुआ है अंदर वाली तरफ क्या है, इसकी पॉलिश है, और बाहर वाला सरफेस क्या है, रिफ्लेक्टिंग है, तो इसे हम बोलते हैं convex mirror. फाइन। और ये mirror स्फेरिकल mirror क्यों होते हैं, because ये एक पार्ट होता है, एक अपर्चर होता है पूरे mirror का। अभी असली में ये mirror कैसा है, पूरा ऐसा सर्कुलर शेप का है, इसमें से हमने एक अपर्चर को कट किया, इसलिए हम इसको क्या कह देते हैं, स्फेरिकल या कर्व mirror कह देते हैं, because ये क्या होता है, पूरा एक mirror होता है, हमने सिर्फ थोड़ा सा हिस्सा इसमें से दिखा रखा है। जिसका बाहर से पेंट है वो है concave, और जिसका अंदर साइड से पेंट है उसको हम बोलते हैं convex mirror. We know that image of an object formed by a plane mirror can not be obtained on screen. हमें पता है plane mirror की image हमें स्क्रीन पर नहीं मिलती है। अब हम चेक करते हैं क्या जो concave और convex mirror लिया है, क्या उनकी इमेजेस हमें स्क्रीन पर मिल सकती हैं। तो उसने क्या किया, एक concave mirror लिया, hold it facing the sun, उसको सन की तरफ उसने रख दिया। Try to get the light reflected by mirror on the sheet of paper. अब हमें पता है जैसे कि एक mirror होता है, सपोज ये एक mirror है, जब मैं इधर से टॉर्च light इसके ऊपर फॉल करती हूँ तो light कहाँ, रिफ्लेक्शन कहाँ बनती है, इस साइड बनती है। वैसे उसने कहा कि उस mirror को इस तरह से पकड़ो कि यहाँ से अगर light आ रही है तो उसकी रिफ्लेक्शन कहाँ पड़े, एक पेपर की शीट पर पड़े। फाइन। इधर से light आई, कुछ ऐसी टेढ़ी डायरेक्शन में एक ऐसे एंगल पे हमें इसे रखना होगा कि जैसी light आए उसकी रिफ्लेक्शन कहाँ जाए, उस शीट के ऊपर पड़े। फाइन। तो उसको try to get the light reflecting by mirror on the sheet of paper, कि ऐसे उसको डायरेक्शन में रखना है कि जो light आ रही है वो रिफ्लेक्ट होने के बाद एक पेपर की शीट पर आए।
Adjust the distance of paper until you get a sharp bright spot. उस शीट को या lens को इस तरह से एडजस्ट करो कि हमारे को जो है उस शीट के ऊपर एक ब्राइट सा स्पॉट मिले, यानी कि जो सारी की सारी सनरेज हैं वो कलेक्ट होकर एक पॉइंट पर मिले, डार्क सी हमें स्पॉट मिले उसमें शाइनिंग सा। Hold the mirror and sheet the paper steady for few minute. जहाँ पे वो स्पॉट बन रहा होता है, सपोज यहाँ पर मेरी एक शीट पड़ी है और उसकी light आके सिर्फ यहाँ डायरेक्ट पड़ रही है, तो मेरे को इसको होल्ड करके रखना है उसी पोजीशन में, ताकि जो सारी की सारी सनरेज हैं वो एक ही जगह पर पड़ती रहे और वो जगह क्या हो जाए, गर्म हो जाए। अब जो bright spot is in fact the image of the sun, वो ब्राइट स्पॉट है क्या, वो image है किसकी, सन रेज की। Notice that this image is formed on screen and image formed on a screen is called real image. अब जो image हमें स्क्रीन पर मिल रही है, मतलब जो हमने यहाँ से light लाए हैं और इधर से हमें वो शीट के पेप-, पेपर की शीट पर क्या है उसकी रिफ्लेक्शन मिल रही है, मतलब एक स्क्रीन के ऊपर हमें उसकी image दिख रही है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, जो image एक स्क्रीन पर मिल सकती है दैट इज़ रियल image, और जो हमें स्क्रीन पर नहीं मिल सकती उसे हम बोलते हैं वर्चुअल image. उसका हम सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो light कहाँ से आ रही है। अब जैसे कि एक mirror हो, यहाँ पर यहाँ से light आ रही है और यहाँ पर रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पे हम देख रहे हैं, तो हमें क्या लगेगा कि वो light कहाँ से आ रही है, पीछे से, यहाँ से, बिकॉज हमें तो रिफ्लेक्ट होने के बाद यहाँ पर दिख रही है, तो हमें क्या लगेगा कि वो light कहाँ आ रही है, पीछे से। तो हम क्या देखते हैं कि एक वर्चुअल टाइप की image है। Fine. Now let us try to obtain on the screen the image of a candle flame formed by concave mirror. अब कैंडल फ्लेम की हम image देखते हैं concave mirror से। Real image is formed by a concave mirror. उन्होंने भी क्या करा, यहाँ पे concave mirror रखा, यहाँ पर कैंडल फ्लेम रखी। बार बार वो mirror का जो डिस्टेंस है वो क्या करते गए, चेंज करते गए और उसके स्पॉट्स को विजुअलाइज करते गए कि कितना डिस्टेंस पर कैसी हमें image फॉर्मेशन हो रही है। Concave mirrors are used for many purposes. You might have seen doctors using concave mirror. Doctors क्या होते हैं, concave mirrors का ही यूज़ करते हैं। We say that image formed by a concave mirror can be smaller or larger in the size than the object. Because हमने जो इस एक्सपेरिमेंट में किया है, जैसे ही मैं mirror के डिस्टेंस को वेरी करती हूँ, एक जगह पर कभी स्मॉल image दिखती है, जैसे ही मैं थोड़ा ज़्यादा या कम करती हूँ उसके डिस्टेंस को, हमारी image क्या हो जाती है, बड़ी हो जाती है। तो वो कह रहे concave mirror जो है छोटी और बड़ी दोनों साइज़ की image बना सकते हैं, इसीलिए वो डॉक्टर्स उसे यूज़ करते हैं ताकि वो अंदर का जो हमारे मान लो टीथ में वो विजुअलाइज कर रहे हैं हमारे टीथ को, वो उसको अच्छे से चेक कर सकें। Concave mirrors are also used by dentist to see the enlarged image of teeth. वही बात जो मैंने अभी बताई है कि वो हमारे टीथ को विजुअलाइज करने के लिए, एनालाइज करने के लिए mirror का यूज़ करते हैं। Reflectors of torches, headlights of cars, ये सब भी क्या करते हैं, concave mirror का यूज़ करते हैं। अब नेक्स्ट उसने क्या किया, वही एक्टिविटी जो उसने कैंडल फ्लेम में concave mirror के साथ यूज़ की थी, अब उसने convex mirror के साथ यूज़ किया है। Did you get an image larger और, uh, larger in the size than the object? क्या आपको image जो है बड़ी दिखी है एक object की? Can you now recognise the mirrors used as side mirrors in scooters? क्या आपने नोट किया है कि जो स्कूटर्स की आप बाइक्स या कार्स के साइड पे जो मिरर्स लगे होते हैं वो कौन से होते हैं? दैट आर convex मिरर्स। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है कि जो हमारा व्हीकल्स में यूज़ किया जाता है mirror, साइड mirror, उसे हम convex mirror ही कहते हैं। Convex mirrors can form images of objects spread over large area. अब क्वेश्चन बन सकता है कि convex mirror को हम इस तरह से क्यों यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज ये जो mirror है वो काफ़ी लार्ज एरिया को कवर करते हैं विजुअलाइज करने के लिए। ठीक है, एक plane mirror क्या होगा, अगर मैंने यहाँ mirror रखा है तो वो इतना ही एरिया कवर करेगा, लेकिन अगर मैं convex mirror यूज़ कर रही हूँ तो वो क्या करेगा, सारे के सारे एरिया का छोटी सी image बना के हमें दिखा देगा, जिस वजह से जो ड्राइव कर रहा है उसे साइड से दिखता रहता है कि उसकी बैक साइड पर क्या आ रहा है। तो हम जो व्हीकल्स में यूज़ करते हैं वो convex mirror का यूज़ करते हैं। अब आते हैं लेंसेज की बात। Lenses are widely used in spectacles, telescopes and microscopes. अब lens और mirror में क्या फ़र्क है? Mirror क्या होता है, उसकी एक साइड पे पॉलिश होती है, हम घर पे भी देखते हैं plane mirror का एग्जांपल अगर देखें, और एक साइड पे क्या होता है वो रिफ्लेक्टिंग होता है। लेकिन lens क्या होते हैं, जैसे हम स्पेक्टिकल्स में यूज़ करते हैं उसमें कहीं भी पॉलिश नहीं होती है। तो mirror और lens में क्या फ़र्क है, mirrors are polished from one side and lenses are not polished from either side. Lenses जो है हम स्पेक्टिकल्स, टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। Those lenses which feel thicker in the middle than the edges are convex lens. अब concave और convex इसमें भी आएगा। concave lens और convex lens में क्या डिफरेंस है? बेसिकली अगर हम उसकी फिजिकली लुक में देखें तो convex lens जो होता है सेंटर से क्या होता है, थिकर होता है, और एजेस से क्या होता है, थिन होता है। convex को हम देख सकते हैं बीच में से क्या है, मिडल से थिकर है, मतलब ज़्यादा इसमें डिस्टेंस है, और जो हमारा एजेस हैं, कॉर्नर्स हैं, यहाँ पर क्या है वो थिन है, मतलब बिल्कुल क्लोज हैं आपस में। concave होगा इससे उल्टा, अब ये एजेस से क्या होगा, थोड़ा सा थिकर होगा और मिडल से क्या होगा, थिन होगा। ये मिडल से क्या है, थिक है, और ये मिडल से क्या है, थिन। ये एजेस से क्या है, थिन है, और ये एजेस से क्या है, थिकर है। ये इन दोनों का क्या है, डिफरेंस है। अब जो mirror हमने सनलाइट को कन्वर्ज करने के लिए किया था, वहाँ पर कौन सा किया था, concave mirror किया था। अब हम ध्यान रखेंगे mirror और lens में क्या फ़र्क होता है। जो प्रॉपर्टी concave mirror के पास होती है वो यहाँ पर convex lens के पास होती है। concave mirror क्या करता है, concave mirror is converge करता है, कन्वर्ज मतलब इकट्ठा करता है light को। और इसी केस में अगर हम lens की देखें तो वो convex mirror क्या करता है, कन्वर्ज करता है। और दूसरा अगर हम देखें कन, convex mirror, तो ये क्या करेगा, डाइवर्ज करेगा। और यही अगर मैं lens के केस में देखूँ तो concave mirror क्या करेगा, डाइवर्ज करेगा। convex lens क्या करेगा, सॉरी डाइवर्ज करेगा। ठीक है, जो mirror कर रहा है वो यहाँ पर convex lens करेगा, और यहाँ पर जो convex mirror कर रहा है यहाँ पर concave lens करेगा। फाइन, कन्वर्ज मतलब इकट्ठा करना एक पॉइंट पर, और डाइवर्ज क्या होगा, फैला देना। अब जो हमने concave mirror लिया था सनरेज को कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि वो कन्वर्ज किया था, तो इस केस में हमें क्या लेना पड़ेगा, lens, convex lens, ताकि हम कन्वर्जिंग कर सके। वैसे ही इन्होंने क्या किया, lens को क्या किया, सनलाइट में रख दिया और एक जगह पर उसका स्पॉट हमने चेक किया, तो यहाँ पर थोड़ी देर बाद क्या होगी, बर्निंग स्टार्ट हो जाएगी। फाइन, यही चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि convex lens converges the light. अब मैंने यही बताया convex जो lens है यहाँ पर क्या करता है, light को कन्वर्ज करता है। हम पहले ही पढ़ चुके हैं, तो ये इंपॉर्टेंट बनता है, convex lens को हम कन्वर्जिंग lens भी कहते हैं। और on the other hand concave lens diverges, यहाँ पर हमने क्या बताया, concave lens क्या करता है, डाइवर्ज करता है। तो concave lens को हम डाइवर्जिंग lens भी कहते हैं, यानी कि convex lens light को इकट्ठा करता है जैसे यहाँ पर किया जा रहा है, और ये concave lens है ये डाइवर्ज कर रहा है, light को फैला रहा है। और हमारा जो इमेजेस हमारे बनाते हैं, हम पढ़ते हैं, हमारा जो concave lens है वो कैसी image बनाता है? Virtual erect and smaller in size than the object, यानी कि वो वर्चुअल इमेजिनरी बनाता है, इरेक्ट यानी सीधी और साइज में स्मॉलर बनाता है। इसके बाद आता है हमारा सनलाइट, वाइट और कलर। जो सनलाइट है वो white color की है या और किसी कलर की है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, you might have notice that it appears usually after the rain when the sun is low in the sky the rainbow is formed. हम देखते हैं कि रेन के बाद ऑब्वियसली हमें क्या दिखता है, रेनबो बना हुआ दिखता है। How many colours are present in rainbow? While when observe carefully there are seven colours. Rainbow के अंदर कितने कलर्स होते हैं? सेवन, जिसे हम ये कलर्स बताते हैं और इसे हम लर्न कैसे करते हैं, विबग्योर के नाम से। विबग्योर मतलब violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red. इसे हम ऐसे लर्न कर सकते हैं। इसके बाद क्या आता है, टेक अ ग्लास प्रिज्म। हमने ग्लास प्रिज्म लिया, allow the narrow beam of sunlight through small और उसके ऊपर हमने सनलाइट को थ्रो करवाना है, जैसे यहाँ पर करवा रहे हैं। In a dark room let the light coming after face on the prism fall on the screen. हमने उसके सामने क्या रख देनी है, एक शीट ऑफ पेपर या स्क्रीन रख देनी है। कैसे रख रखी है, जैसे यहाँ पर सनलाइट आ रही है, यहाँ प्रिज्म पड़ा है और सेवन कलर्स में डिवाइड हो रहा है और सामने क्या है, एक शीट पड़ी होगी या कोई वॉल होगी जिसके ऊपर हमें कलर्स विजुअलाइज होंगे। Do you see colour similar those in the rainbow. अब रेनबो में तो हमें सेवन कलर्स दिखते हैं, तो वो कह रहे हैं यही एक्सपेरिमेंट हम प्रिज्म पे करते हैं। प्रिज्म में भी क्या होगा, हमें सेवन के सेवन कलर्स विजुअलाइज होंगे। तो sunlight is said to be of white light. तो सनलाइट मतलब इसका मतलब है कि सनलाइट जो आ रही है वो डिवाइड किसमें हो गया, सेवन कलर्स में हो गया, यानी कि सनलाइट किससे बनी है, सेवन कलर से बनी है। This means that white light consists of seven colors. Try to identify these colors and write their names in your notebook. इसके बाद एक और इसमें एक्सपेरिमेंट या एक्टिविटी की गई है कि एक इन्होंने डिस्क लिया जिसको उन्होंने सेवन सेगमेंट्स में डिवाइड कर दिया और सेवन सेगमेंट्स में सेवन के सेवन कलर्स कर दिए जो भी रेनबो के होते हैं। तो इसमें सारे कलर हैं, उसको हमने क्या करना है, बहुत ज़्यादा स्पीड पर रोटेट करना है। सपोज ये डिस्क को हमने सेवन कलर में डिवाइड किया, सेवन कलर इस पर पेंट कर दिए और नीचे हमने पेन रख दिया या कोई हमारे पास स्टिक होगी उसके ऊपर हम इसे हैंग कर दिया। जब हम इसे रोटेट करेंगे तो हम क्या देखेंगे कि हमें प्रॉपर white color का दिख रहा है। इससे पता लगता है कि सेवन कलर्स का मिक्सचर जो है वो क्या होता है, white color से बनता है, या white color क्या होता है, सेवन कलर के मिक्सचर से बनता है। इसको हम बहुत ज़्यादा स्पीड पर जब रोटेट करते हैं तो ये हमें सिर्फ white color का दिखता है। ठीक है, तो इससे हमें एक्टिविटी से क्या पता चला कि सनलाइट जो है या white color है वो सेवन कलर्स के मिक्सचर से बना है। और रेनबो भी इसी तरह से फॉर्म होता है। क्यों, क्या होता है कि जब रेनफॉल हो रही होती है तो रेनफॉल की जो छोटी छोटी ड्रॉप्स होती हैं, इस तरह से जो रेन गिर रही है वो एक प्रिज्म की तरह वर्क करती है। अब इधर से क्या हो रही है, सनलाइट आ रही है, सपोज सूरज तो निकला होता है तभी हमारा रेनबो बनता है। अब सूरज की यहाँ पर light आ रही है और यहाँ पर रेनबो के ड्रॉप्स हैं, सॉरी रेन के ड्रॉप्स हैं। तो ड्रॉप्स क्या होते हैं, ये स्मॉल स्मॉल प्रिज्म की तरह वर्क करते हैं। अब जैसे ही light इसके ऊपर पड़ी, यहाँ से इसने सेवन कलर्स दे दिए। जब ये light इस ड्रॉप पे पड़ी, इसने भी सेवन कलर्स दे दिए। और रेन क्या होती है, कंटिन्यूसली हो रही है, तो हर एक ड्रॉप के ऊपर जैसे ही light पड़ती है वो अपने सेवन कलर्स देती है और सेवन कलर्स से क्या बन जाता है, वो एक रेनबो बन जाता है। फाइन, तो इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.